नमस्कार, मैं आदित्य द्विवेदी आपका ज्योतिष मित्र आपके अपने YouTube चैनल नक्षत्र तक में आपका स्वागत करता हूं। अगर आप अपनी जन्म कुंडली से संबंधित परामर्श लेना चाहते हैं, वर और वधू की कुंडली का मिलान करवाना चाहते हैं या किसी खास मुहूर्त के बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे संस्थान से संपर्क कर सकते हैं। अगर आप रत्न चाहते हैं, रुद्राक्ष चाहते हैं या अपनी ग्रह शांति करवाना चाहते हैं तो सारी व्यवस्था आपको हमारे यहाँ से मिल जाएगी। इसके अलावा संस्थान में आपको एस्ट्रोलॉजी का कोर्स भी मिल जाएगा।
और लग्न कुंडली के माध्यम से ये जो हमने ग्रह स्पष्ट निकाला इसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे लगन में 10 नंबर की गिनती मतलब मकर लगन की कुंडली हो गई। सबसे पहले लग्नेश की ही स्थिति को देखा जाना चाहिए। लग्नेश बारहवें भाव में गया हुआ है। बारहवां भाव होता है, वैसे भी आप देखिए बारहवां भाव सबसे दूर होता है लगन से। ऐसा नहीं है कि ये बगल में है तो इसके पास है। भाव की गिनती इस हिसाब से चलती है। ये प्रथम भाव है, ये पहला भाव है और ये बारहवां है, तो यानी इस भाव का नंबर लगन के ग्यारह घरों के बाद आता है। तो लग्नेश बारहवें भाव में है, दूर स्थान है, यानी ये विदेश का स्थान होता है। लग्नेश बारहवें गया है, ऐसा जातक अपने जीवन में काफी समय विदेश में बिताता है, तो इनका विदेश का योग बड़ा तगड़ा बना हुआ है। अब इसमें विदेश का योग तो बना हुआ है, लेकिन और भी कई चीजें दिखाई दे रही हैं जिसे अभी मैं आगे बताऊंगा। ये शनि इनके धन भाव का भी स्वामी है, धन और लगन का स्वामी, बाहर से धन कमाने का भी योग बन गया जब धन भाव का स्वामी बारहवें भाव में चला गया। लग्नेश यहाँ पे शनि जो कि गुरु की राशि में बैठा है, शुभ ग्रह की राशि में है, शनि इनका अच्छा ग्रह है। शनि यहाँ से धन भाव पे दृष्टि डालेगा, शनि की तीसरी दृष्टि धन भाव पे पड़ेगी जहाँ इसकी स्वयं की अपनी राशि है, तो इसलिए शनि महाराज थोड़ा बैंक भी बनाने का प्रयास करेंगे कि बैंक में रुपया पैसा टिके। शनि महाराज की सातवीं दृष्टि पड़ेगी छठे भाव पर, जो शत्रुओं से जो है मुकाबला करने में सक्षम बनाते हैं। कोई बहुत विशेष शत्रु बाधा इनके जीवन में नहीं रहेगी, ऐसा इंडिकेशन शनि की दृष्टि यहाँ पर दे रही है। शनि महाराज की दसवीं दृष्टि भाग्य भाव पे पड़ रही है, जहां पे शुक्र नीच राशि में बैठा हुआ है। शनि की भाग्य भाव में दृष्टि और शनि मित्र के घर को देख रहा है, ये बुध का घर है, छह नंबर मतलब बुध, बुध के घर को देख रहा, मित्र के घर को देख रहा, और शनि इस कुंडली में कारक ग्रह भी है, लग्नेश सबसे परम कारक होता है। तो शनि महाराज भाग्य को भी इनके संभालने का प्रयास कर रहे हैं, भाग्य को भी संभालेंगे। अब शनि महाराज के बाद हम दूसरे ग्रह पे आ जाते हैं। दूसरे भाव में देखिए राहु बैठा हुआ है, धन भाव में राहु की स्थिति है। अब शनि महाराज तो दृष्टि डाल के धन भाव के फल को बैलेंस करेंगे कि इनके पास धन रहे, बैंक बैलेंस रहे, लेकिन जब राहु यहाँ पर बैठ गया है तो ये राहु धन भाव में अच्छा नहीं है। कभी-कभी तो इनको बहुत अच्छा धन मिल जाएगा जिससे इनका मन संतुष्ट हो जाएगा, फिर कभी-कभी धन का आवागमन बंद कर देगा। कभी अच्छा खासा बैंक बैलेंस हो जाएगा, फिर कभी खाली हो जाएगा, क्योंकि राहु ऐसा ही ग्रह है ना। वो राहु कहीं भी बैठेगा तो वहां पे कंटिन्यूटी नहीं रहेगा, मतलब एक जो निरंतरता है वो नहीं रह पाती है कि धन का ग्रोथ हमेशा अप यार्ड रहे, ऊपर की तरफ चले, ऐसा नहीं है। राहु पीड़ित करेगा। द्वितीय भाव का राहु कुटुंब से भी दूर करता है। द्वितीय भाव जो होता है ये कुटुंब का होता है, परिवार का होता है। चूंकि ये कुटुंब और परिवार का घर है द्वितीय भाव, और राहु यहाँ बैठे या शनि बैठे तो व्यक्ति को अपने घर और परिवार से दूर रहना पड़ता है।
और राहु के यहाँ होने से जो है परिवार से दूर रहने के योग के साथ साथ कभी-कभी व्यक्ति का पैसा फंसता भी है। थोड़ा पैसा वैसा उधार किसी को दीजिएगा तो सोच विचार के दीजिएगा, जितना समय आप एक्सपेक्ट करेंगे उससे अधिक समय लोग ले सकते हैं वापस करने में। तो राहु का यहाँ होना बहुत अच्छा योग तो नहीं बन रहा, पैसे को ये बढ़ने नहीं दे रहा है। तीसरे भाव में बैठा हुआ है मंगल। मंगल यहाँ गुरु के घर में बैठा हुआ है। मंगल चतुर्थ भाव का स्वामी है और लाभ भाव का स्वामी है। और मंगल यहाँ पर गुरु की राशि में तो अच्छा है, तृतीय भाव में बैठ के परिक्रमी भी बनाता है। व्यक्ति मेहनत भी करता है, मेहनती है, जो भी जिम्मेदारी मिले उसे व्यक्ति निभा ले जाता है। अगर मंगल तीसरे भाव में हो, शनि हो, राहु हो, केतु हो, क्रूर ग्रह तीसरे भाव में व्यक्ति को जो है इससे घबराने नहीं देते, मेहनत से या स्ट्रगल जो आए लाइफ में उससे व्यक्ति निपट जाता है। मंगल की दृष्टि छठे भाव पर भी आएगी जो शत्रुओं का है। छठे भाव पर क्रूर ग्रह की दृष्टि शत्रुओं का निपटारा करता है। मंगल की दृष्टि भाग्य भाव पर जा रही है जहां पे शुक्र बैठा हुआ है। मंगल की सातवीं दृष्टि यहाँ जाएगी। मंगल की चौथी दृष्टि तो अच्छी है, लेकिन सातवीं दृष्टि देखेंगे तो मंगल शत्रु के घर को देख रहा है और शुक्र को देख रहा है। तो मंगल यहाँ पर भाग्य में वृद्धि नहीं करेगा। मंगल शत्रु के घर को देखने के नाते, बुध के घर को देखने के नाते भाग्य में अवरोध पैदा करेगा। शनि जो दृष्टि डाल के भाग्य को बना रहा है, मंगल उसमें अवरोध पैदा कर रहा है। इसके अलावा मंगल की आठवीं दृष्टि दसम भाव पे पड़ेगी। दसम भाव पे मंगल की दृष्टि अच्छी होती है, व्यक्ति ऊंची ऊंची जगहों पे काम करता है, अच्छी जगहों पे काम करता है, ऊंची कंपनियां मिल जाती हैं, ऊंचे नाम वाली कंपनियां मिलती हैं, इस बात का संकेत मिल रहा है। तो ये मंगल की दृष्टि यहाँ पे काफ़ी अच्छी रहने वाली है इनके लिए। इनके लिए अगल, अगले ग्रह का विवेचन करें तो बृहस्पति महाराज पंचम भाव में बैठे हुए हैं। पंचम भाव का बृहस्पति पुत्र संतान के लिए अच्छा नहीं माना जाता है, यह सामान्य सा एक नियम है, क्योंकि मंगल, क्योंकि बृहस्पति पंचम भाव का कारक होता है और अगर बृहस्पति पंचम भाव में बैठता है, अगर बलवान होगा, जितना बलवान होता है पुत्र संतान के सुख में उतनी देरी दे सकता है, या कभी-कभी पुत्र संतान का सुख देता भी नहीं है, या पुत्र संतान देता है तो उसमें कोई ना कोई तकलीफ भी दे सकता है। क्योंकि यहाँ पे गुरु वक्री है इसलिए हम इस गुरु को बलवान कंसीडर करेंगे। चंद्रमा की दृष्टि है यहाँ पे पंचम भाव पे, तो चंद्रमा कन्या संतान दे देता है, तो चंद्रमा इनको कन्या संतान देगा क्योंकि यहाँ चंद्रमा उच्च राशि को अपने देख रहा है। पंचम भाव का स्वामी शुक्र भी नीच राशि में बैठा हुआ है, तो यहाँ से और ये गुरु के होने के नाते पुत्र सुख के लिए इनको हो सकता है कुछ ज़्यादा ही प्रयास करना पड़े। पुत्र संतान देर से हो, पुत्र संतान हो ही ना, मेडिकली काफ़ी ट्रीटमेंट लेना देना पड़े, करना पड़े, तो ऐसे कुछ योग दिखाई पड़ रहे हैं।
तो यहाँ पे हम देखते हैं गुरु की दृष्टि का विवेचन कर लेते हैं। अब गुरु यहाँ से देखेगा भाग्य भाव को, गुरु किसी भी भाव को देखेगा, पांचवी दृष्टि डाल रहा है, भाग्य को बढ़ाएगा, लाभ भाव को देखेगा, लाभ बढ़ाएगा, ऊपर से चंद्रमा के सामने है, गुरु चंद्रमा आमने सामने है, गजकेसरी योग है। गुरु की लगन पे दृष्टि पड़ रही है जहाँ पर गुरु की नीच की राशि है। तो अगर ग्रह नीच राशि को देखेगा, जय ऐसे भाव को देखे जहाँ उसकी नीच राशि हो, तो शारीरिक तकलीफ समय समय पे मिलता रहता है। हेल्थ इनकी थोड़ी सी खराब होती रहेगी, वातावरण बदलने के कारण से, एटमॉस्फेयर चेंज वगैरह जब करेंगे तो इनको शारीरिक तकलीफ ऐसा गुरु देगा। केतु की बात कर लेते हैं। अष्टम भाव में केतु बैठता है तो पेट और गैस की समस्याएं देता है। कभी-कभी ऐसे जातक को गैस वगैरह की समस्याएं कुछ ज़्यादा ही परेशान करेंगी। समय समय पे थोड़े दिन परेशानी रहेगी, फिर ठीक हो जाएगी। कभी-कभी पेशाब वगैरह भी ज़्यादा होने के चांस रहते हैं। पेशाब और यूरिन से संबंधित दिक्कत, यूरिक एसिड वगैरह बढ़ाना, इन सब चीज़ों का इनको ख्याल रखना होगा। अष्टम भाव में केतु है तो और इसकी दृष्टि धन भाव पे पड़ेगी, तो केतु की दृष्टि भी सातवीं खराब है। पांचवी दृष्टि केतु की बारहवें भाव पे पड़ेगी। केतु बारहवें भाव को गुरु की राशि को देखे तो दान पुण्य परोपकार और धर्म के लिए व्यक्ति को योग्य बनाता और ऐसा व्यक्ति कभी-कभी मोक्ष और ईश्वर की प्राप्ति के बारे में भी विचार करता है। केतु की नौवीं दृष्टि चतुर्थ भाव पे पड़ेगी। यहाँ से केतु यहाँ देखेगा। केतु जो है एक ऐसा ग्रह है जहाँ बैठता है, जहाँ देखता है, उसमें गति लाता है, उसमें बार-बार परिवर्तन कराता है। तो जन्म ये इनका जो चौथा भाव होता है, ये हमारा रेसिडेंस होता है। केतु बार-बार इनका निवास स्थान भी परिवर्तन कराएगा। शुक्र की बात करें तो शुक्र नीच राशि में होकर के बैठा हुआ है, भाग्य भाव में बैठा हुआ है। शुक्र इनका कारक ग्रह भी होता है, कर्म भाव का स्वामी है शुक्र, ध्यान दीजिएगा। कर्म भाव का स्वामी शुक्र नीच का है, जो कि संतान भाव का भी स्वामी है। यहाँ पे दो चीज नोटिस करिएगा, ज्योतिष में कभी भी कुछ भी विश्लेषण करिए तो भाव को जरूर देखिए और भाव के स्वामी को देखिए। तो यहाँ हम भाव के स्वामी जो शुक्र है, भाव का स्वामी, वह नीच राशि में बैठा है और भाव में भी नीच का ग्रह सूर्य बैठा है। कर्म भाव बिगड़ा हुआ है, कर्म भाव बिगड़ गया क्योंकि भावेश भी नीच का है, भाव में बैठा हुआ ग्रह भी नीच का है। तो इस काम तो अच्छा करेंगे, बड़ा काम करेंगे, अच्छी कंपनियों में काम करेंगे, लेकिन वो काम ज़्यादा दिन तक टिक पाए, क्योंकि सूर्य है दसम भाव में और बुध भी है दसम भाव में, भले ही सूर्य नीच का हो, अगर सूर्य और मंगल दसम भाव में है तो व्यक्ति को हाइट तो देते ही है, व्यक्ति ऊंचाई वाले क्षेत्रों तक पहुंचता है, भले ही उसमें टिक पाने में दिक्कत हो, क्योंकि यहाँ पर सूर्य नीच का है, तो इसलिए टिक पाना, कोई काम बहुत लंबे समय तक चलना, अस्थायित्व की कमी ओवरऑल मिला करके कह सकते हैं। तो अभी आगे हम इसका ट्रीटमेंट भी देखेंगे क्या हो सकता है, ये शुक्र और मंगल के लिए, ये शुक्र और सूर्य के लिए क्या उपाय करें। लेकिन उसके पहले मैं यहाँ पे देखना चाहूँगा इन ग्रहों का क्या नीच भंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और नीच भंग अगर हो रहा है तो किस स्तर का हो रहा है। इनकी कुंडली में एकादश भाव में देखेंगे तो चंद्रमा बैठा हुआ है, वो भी नीच राशि में बैठा हुआ है। तो ये तीन ग्रह नीच के हो गए। चंद्रमा इस कुंडली में सप्तम भाव का स्वामी होता है, चंद्रमा जो कि यहाँ नीच का है, यहाँ का स्वामी है, पत्नी भाव का स्वामी होकर के नीच का है, तो थोड़ा सा पत्नी को भी मानसिक रूप से परेशानी देता है, इनको भी मानसिक रूप से परेशान करेगा। अब नीच भंग की हम बात करते हैं। शुक्र यहाँ पर बैठा है, अगर इसी के साथ में बुध ग्रह बैठा होता यहाँ पर तो नीच भंग हो जाता, तो इस प्रकार से नहीं हुआ। शुक्र उच्च का किस राशि में होता है इसे नोट करिए। शुक्र किस राशि में उच्च का होता है? बारह नंबर की गिनती में, यानी मीन राशि में। तो मीन राशि में का स्वामी कौन सा ग्रह है? गुरु है। मीन राशि का स्वामी गुरु है। अगर गुरु उच्च का होगा तो नीच भंग हो गया होगा। गुरु उच्च का नहीं है कुंडली में। गुरु जिस राशि में बैठा है उसका स्वामी बुध होता है। गुरु जिस राशि में बैठा है इसका स्वामी बुध है। बुध लग्न से और चंद्रमा से केंद्र में हो तो नीच भंग होगा। बुध यहाँ पर बैठा हुआ है, केंद्र में बैठा हुआ है। जिस राशि में नीच का ग्रह हो उसका स्वामी देख लीजिए, या फिर जिस राशि में बैठा है उसका उच्च स्वामी यानी गुरु केंद्र में होना चाहिए। अच्छा राजयोग तो तब बनता है जब दो के दोनों केंद्र में हो, दो के दोनों केंद्र में हो तो राजयोग बन जाता है, यहाँ पे बन गया। शुक्र जिस राशि में बैठा है इसका स्वामी बुध है, ये लगन से केंद्र में है। और शुक्र जिस राशि में उच्च का होता है यानी बारह नंबर की गिनती पर उसका स्वामी गुरु है, वह चंद्रमा से केंद्र में बैठा है। तो ये दोनों फैक्टर आपको देखना चाहिए कि लग्न और चंद्रमा से दोनों में से केंद्र में हो। अब यहाँ पे एक चीज और देखिए, ये नीच भंग जो होता है इसको राजयोग बोलते हैं। यानी ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि सूर्य नीच का हो गया तो सूर्य जिन चीजों का कारक है वो भी सुधर जाएगा, नहीं। नीच भंग राजयोग मतलब ये ऐसा ग्रह ऊंचाई पर लेकर के जाएगा, और चूंकि ये उल्टा काम करता है, नीच है फिर भंग है, तो यानी व्यक्ति लड़ करके स्ट्रगल करके इस प्रकार से आगे बढ़ेगा। तो ये दोनों शुक्र और सूर्य इनको ऊंचाई पर ले जाने का प्रयास करेंगे। अब यहाँ पे इनकी कुंडली में शुक्र कारक ग्रह है, तो शुक्र का स्टोन इनको अवश्य पहन लेना चाहिए। ओपल बारह कैरेट का पहने ये तर्जनी उंगली में। साथ ही ये शुक्र किसके घर में बैठा है? बुध के, और बुध द्वारा नीच भंग को बलवान करने के लिए इनको पन्ना भी पहनना है। ओपल भी ये पहने, पन्ना भी पहने, और दोनों बारह कैरेट का पहने तो ये शुक्र के नीच भंग का थोड़ा ज्यादा अच्छा प्रभाव उठा सकते हैं।
अभी बात कर लेते हैं इनके चंद्रमा की, क्या चंद्रमा का नीच भंग हुआ है। वैसे पहले ये भी देख लीजिए, इस कुंडली में पत्नी भाव का स्वामी चंद्रमा भी नीच का है और पत्नी का कारक शुक्र भी नीच का है। ये दोनों नीच के हैं, इसलिए थोड़ी सी परेशानी का अनुभव होता है कि इनको पत्नी पक्ष से कुछ दिक्कत आदि आ सकती हैं। अभी आगे देख लेंगे उसके बारे में भी। नवमांश कुंडली देखते समय पत्नी का आयु, स्वास्थ्य, इन सारी चीज़ों को प्रभावित करता है, क्योंकि भावेश भी नीच का है, भाव का कारक भी नीच का है। शुक्र के नीच होने के नाते व्यक्ति थोड़ा सा बहुत ज़्यादा जीवन में लव और रोमांस का अवसर नहीं पाता है, उसमें कमी रहती है। पिता के सुख में भी थोड़ा सा कमी दिखाई दे जाता है, क्योंकि पिता भाव में ग्रह नीच का है और पिता का कारक सूर्य भी नीच का है, तो पिता पक्ष उतना मजबूत नहीं रहा होगा। पिता से उतना ज़्यादा सुख साधन सुविधा या पिता का सुख की गुंजाइश थोड़ी सी कम है। साथ ही साथ अगर हम देखें चंद्रमा नीच का है तो माता के भी स्वास्थ्य को परेशानी का अनुभव देता है, माता से सुख और स्वास्थ्य में कमी का अनुभव मिल जाता है। इसके साथ अगर आप यहाँ पर देखेंगे बुधादित्य योग का निर्माण हो रहा है दसम भाव में, बुध बैठा हुआ है, बुधादित्य योग है, ये कंप्यूटर और आईटी के फील्ड में काम करेंगे, क्योंकि इनका एकदम से साफ साफ देखिए दसम भाव में बैठा ग्रह कौन सा है, बुध। दसम भाव में कौन सा ग्रह बैठा है, बुध। और बुध किस चीज का कारक है, कंप्यूटर आईटी का कारक ग्रह बुध है। और दसम भाव का जो स्वामी है शुक्र, वह भी बुध की राशि में बैठा है, यानी बुध ने दसम भाव को भी इन्फ्लुएंस किया है और बुध ने दसम भाव के स्वामी, कर्म भाव के स्वामी शुक्र को भी इन्फ्लुएंस किया है। तो इसलिए इनका आईटी के सेक्टर में ही ज़्यादा अच्छा है। नई टेक्नोलॉजी इनको सीखना चाहिए और नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से आगे बढ़ें। इन्होंने पूछा भी है कि मैं जो जिस टेक्नोलॉजी में काम करता हूँ, डैट हैज़ ग्रोन ओल्डर, वह अब काफ़ी पुरानी हो चुकी है, क्या मैं नई टेक्नोलॉजी सीख के टेक्नोलॉजी में ही लगा रहूँ, आईटी में लगा रहूँ कि मैनेजमेंट में चला जाऊँ? तो मैनेजमेंट में जाने की ज़रूरत नहीं है। बृहस्पति आपका शत्रु राशि में है और कर्म भाव से संबंध भी नहीं बना पा रहा है। आप नई टेक्नोलॉजी बड़ी तेजी से सीख लेंगे और नई टेक्नोलॉजी सीख के उसी के अनुसार आपको बढ़ना चाहिए। चंद्रमा पे आ जाइए। चंद्रमा वृश्चिक राशि में है, इस राशि का स्वामी मंगल अगर यहीं बैठा होता तो नीच भंग हो जाता। चंद्रमा उच्च का होता है दो नंबर की गिनती में, दो नंबर की गिनती का स्वामी शुक्र स्वयं ही नीच का होके बैठा है, तो यहाँ पे नीच भंग नहीं होगा, क्योंकि जिस राशि में बैठा है, जिस राशि में उच्च का होता है चंद्रमा, वो है वृषभ राशि दो नंबर, और इसका स्वामी कौन है, शुक्र। अगर यह शुक्र उच्च का होता तो नीच भंग हो जाता, अगर यह शुक्र केंद्र या त्रिकोण में बैठता तो भी नीच भंग ना होता, क्योंकि ये ऑलरेडी नीच राशि में होता। प्रतीकात्मक रूप से तो नीच भंग होता नियम से, लेकिन अब ये पहली चीज तो एक केंद्र में बैठा नहीं है, ना तो लग्न से केंद्र में है शुक्र, ना चंद्रमा से है। अगर होता भी तो नीच होने के नाते उस स्थिति का नीच भंग ना कर पाता, तो इस कुंडली में चंद्रमा का नीच भंग नहीं हो पा रहा है। लेकिन अच्छी बात यह है कि चंद्रमा जो है कृष्ण पक्ष की छाया से बाहर निकल गया है, सूर्य के आगे होके बैठा हुआ है, तो शुक्ल पक्ष का थोड़ा सा बल आ गया है और गुरु के सामने बैठा है, तो चंद्रमा के कारण से कोई बहुत विशेष मानसिक स्थिति इनकी खराब हो इस बात की संभावना कम है। अगर शुक्ल पक्ष का ना रहा होता और गुरु का दृष्टि संबंध ना पाता तो इनकी मानसिक स्थिति कुछ ज्यादा ही बिगड़ने की संभावना बनती। अब आ जाते हैं, मैं पहले इनके प्रश्नों को यहीं पे कंक्लूड कर लेता हूं, फिर उसके आगे अन्य वर्ग कुंडलियों को देखूंगा। इन्होंने पूछा था कि तीन ग्रह नीच के हैं, सूर्य, शुक्र और चंद्रमा, तो इसमें से स्टोन किसका पहन सकते हैं? सूर्य का नहीं पहनना है, सूर्य आठवें भाव का स्वामी है। शुक्र और बुध का स्टोन आप पहन लीजिए। शुक्र के लिए उपल, बुध के लिए पन्ना। सूर्य के लिए आप सूर्य का मंत्र जाप करवाइएगा, सूर्य का 31,000 मंत्र जाप करके हवन करवाइए। सूर्य की वस्तु गुड़ का दान करिए, सूर्य के किसी भी वस्तु का। वैसे खाने पीने वाली चीजों का दान मैं पहले रिकमेंड करता हूं, क्योंकि संसार में सबसे जरूरी चीज क्या है? खाने पीने वाली चीज। अन्न का ऋण सबसे बड़ा ऋण। तो गुड़ का दान करिए सूर्य के लिए और जप करवा के हवन करवा दीजिए। दूसरा, चंद्रमा के लिए जप और हवन करवा के दान कर दीजिए चंद्रमा की वस्तु का। चंद्रमा के 48,000 मंत्र का जाप करवा के हवन करवाना है और चंद्रमा के लिए दान करना है। वो सब मैं इनको भेज दूंगा लिख करके अलग से, कैसे क्या होता है, कितना जाप है, कितना दान करना है। साथ ही साथ शुक्र का स्टोन पहनने के साथ साथ शुक्र का जप भी करवाएं। शुक्र के लिए दान नहीं करना है क्योंकि शुक्र इनकी कुंडली में कारक है, तो शुक्र का सिर्फ क्या होगा, जप होगा, ना कि दान होगा। इतना इनको ये करना है। आगे राहु जो धन की बाधा बना रहा है, धन का बरकत नहीं होने देता, ये हर काम में रुकावट, विघ्न, बाधा, देरी और कामों में बार बार अवरोध उत्पन्न करता है। तो राहु के लिए शनिवार को काले उड़द का दान करना है, इतना ही इनको करना है, शेष उपाय की जरूरत इनको पड़ेगी नहीं। दूसरा प्रश्न इन्होंने पूछा हुआ है कि ये अलग-अलग देशों में जाते हैं, अलग-अलग कंट्रियों में जाते हैं और वहाँ पे थोड़े समय काम करते हैं, फिर काम छूट जाता है, प्रोजेक्ट बंद हो जाता है, या क्लाइंट जो है उस टेक्नोलॉजी को, पुरानी टेक्नोलॉजी को लेना नहीं चाहता है। तो आप एक काम करिए, आप नई टेक्नोलॉजी सीखिए और टेक्नोलॉजी के ही फील्ड में बने रहिए। बाहर का योग तो आपका बना रहेगा क्योंकि लग्नेश बारहवें भाव में है और चौथे भाव का स्वामी भी अपने भाव से बारहवें है। अब यहाँ पे जो लग्नेश बारहवें भाव में है ये द्वि स्वभाव राशि में है और मंगल भी द्वि स्वभाव राशि में है बारह नंबर की गिनती पर। तीन प्रकार की राशियां होती हैं, चर, स्थिर और दो स्वभाव। चर मतलब ज़्यादा समय तक, स्थिर मतलब कम समय तक, और द्विस्वभाव मतलब बीच वाली स्थिति बन जाती है। तो यहाँ पे जो है बीच वाली स्थिति है, दो स्वभाव है, ज़्यादा दूर नहीं रहेंगे, बहुत ज़्यादा दूर नहीं जा जा पाएंगे। आ, आ, इंडिया आने के लिए बार बार अवसर बनता रहेगा, ये भी कारण बन रहा है। इन्होंने आगे एक प्रश्न पूछा हुआ है कि अब इनका माइंड जो है, दिमाग जो है, हर चीज़ में उलझता है, पहले ऐसा नहीं होता था, अब इनका दिमाग जो है क्लियर डिसीजन नहीं ले पा रहा है या बार बार हर जगहों में घूम रहा है। देखिए आप ही का नहीं, अगर हम वैसे भी बात करें तो किसी भी व्यक्ति के जब कामकाज में थोड़ी सी उहापोह की स्थिति आती है तो व्यक्ति का दिमाग अस्थिर होता है। व्यक्ति सोचता है, विचारता है कि अब अगर इसको छोड़ दूं तो क्या करूं, क्या अच्छा रहेगा, क्या बुरा रहेगा। कुंडली दिखा के आपने बड़ा अच्छा किया है, आपके लिए फाइनल निर्णय है, आप यही निर्णय ले लीजिए कि आपको नई टेक्नोलॉजी सीख के आईटी के ही क्षेत्र में लगे रहना है, ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। आप जो है दूसरे संतान के लिए कब प्रयास करें, क्या योग अच्छा है, इसके लिए अभी मैं आगे सप्तमांश कुंडली देख करके आपको दूसरे संतान के बारे में वहां पर क्लियर जानकारी दूंगा। अभी आ जाते हैं सूर्य कुंडली में, जो मान सम्मान का कारक है। लगन में सूर्य नीच का होकर के बैठा हुआ है और लग्नेश भी नीच का है। मान सम्मान की बहुत ज्यादा अपेक्षा कर करके जीवन में नहीं चलनी है। मान सम्मान अपने आप में बना रहेगा, कोई अपमान का भी योग नहीं है, लेकिन कोई बड़े स्तर का बहुत प्रसिद्धि योग है, कीर्ति योग है, ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। सूर्य कुंडली से हम मान सम्मान का विचार करते हैं। चंद्र कुंडली से हम देख लेते हैं, आपकी वृश्चिक राशि है, आप ही आपकी कोई साढ़े साती नहीं चल रही है। शनि यहाँ गोचर कर रहा है जो कि ढैया कहलाती है, लेकिन चूंकि शनि अपनी राशि में है तो ढैया का कोई विशेष प्रभाव नहीं होने वाला है। गुरु अभी आपकी राशि से गोचर कर रहा है पंचम भाव में। गुरु फिर आ जाएगा 22 अप्रैल से छठे भाव में। गुरु जब छठे भाव में आ जाएगा, चंद्रमा से छठे भाव में होगा और लगन कुंडली से यह गुरु आपके चतुर्थ भाव में होगा, यानी कि फिर से आप तैयारी कर लीजिए, काम चेंज होने वाला है, कोई नया काम मिल सकता है या किसी नए देश जाना पड़ सकता है, यानी देश परिवर्तन भी हो सकता है। राहु भी अभी गोचर कर रहे हैं यहाँ पर और अक्टूबर बाद राहु महाराज आ जाएंगे मीन राशि में, तब आपके लिए थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा, यानी अक्टूबर बाद थोड़ा ज़्यादा अच्छा होता हुआ दिख रहा है। अब इसी कुंडली में और आगे देख लेते हैं। होरा कुंडली, आपके धन का स्वामी कौन सा देवता या पितर बनते हैं। आपकी सिंह लगन की होरा है। होरा कुंडली के लगन में देखिए 5 नंबर की गिनती लिखी हुई है। अगर सिंह लगन की होरा होती है तो धन के स्वामी देवता होते हैं, इसलिए देवताओं के मंदिर जाइए, देवताओं की शरणागति करिए, मंदिर में जाकर के भोग प्रसाद वगैरह जरूर चढ़ाइए और भगवान नारायण के मंदिर जाइए, भगवती काली के मंदिर जाइए, तो आपके लिए धन में वृद्धि का योग बनेगा। लग्न कुंडली हमने पहले ही एनालिसिस कर लिया है। अब अगली कुंडली पर चलेंगे।
देशकाल कुंडली से देखते हैं, लगन में दो दो शुभ ग्रह बैठे हुए हैं, गुरु और शुक्र, जिसमें से शुक्र स्वराशि का भी है और तृतीय भाव का स्वामी चंद्रमा भी लाभ भाव में है, वो भी अच्छी स्थिति में है। इस जातक को ने मेहनत में और प्रयास में कमी नहीं छोड़ी है, मेहनत और प्रयास पूरा कर रहे हैं जितनी इनकी क्षमता है। कामचोर टाइप के आदमी नहीं दिखाई देते हैं, मेहनत अच्छा करेंगे। लेकिन यहाँ भी देखिए सूर्य और राहु का ग्रहण बना है, उस मेहनत को धन में बदल पाने में आपको दिक्कत होगी, क्योंकि ये धन भाव होता है दूसरा ना, और ये देशकाल कुंडली किसकी होती है, परिश्रम की। तो परिश्रम को धन में बदल पाना थोड़ा सा मुश्किल दिखाई दे रहा है। हालांकि चंद्र और मंगल लाभ भाव में है, आमदनी निरंतर बनी रहेगी, कभी कुछ बहुत विशेष बैठना तो नहीं पड़ेगा, आमदनी जीवन में बनी रहेगी। चतुर्थांश कुंडली की बात कर लेते हैं। चतुर्थांश कुंडली से हम व्यक्ति के भाग्य का विचार करते हैं। लगन में सूर्य महाराज बैठे हुए हैं और लगन का स्वामी चंद्रमा है और चंद्रमा महाराज उच्च के होकर के बैठे हुए हैं। लगन में सूर्य का बैठना तो बहुत अच्छा नहीं मान सकते हैं, क्योंकि सूर्य यहाँ पर मकर राशि में है, जल तत्व में है, सूर्य बहुत ठीक नहीं है। लेकिन लग्नेश का उच्च का होना ये थोड़ा सा अच्छा दिखाई दे रहा है। तो भाग्य आपका साथ दे रहा है। भाग्य में जितना मतलब लग्न कुंडली से भाग्य कमजोर आया है, अगर यहाँ भी कमजोर आ जाता तो आप बड़े दुर्भाग्यशाली हो जाते। तो इसलिए किसी की लग्न कुंडली में भाग्य कमजोर है, लेकिन चतुर्थांश कुंडली में लगन अच्छा है, लग्नेश अच्छा है और नवम भाव अच्छा आ रहा है, तो ऐसे व्यक्ति को पूर्ण दुर्भाग्यशाली नहीं समझ सकते। चूंकि लगन में है, कमजोर है, तो आप दुर्भाग्यशाली हैं, मतलब भाग्य आपका उच्च कोटि का नहीं है, लेकिन फिर भी भाग्य है आपके पास में। चतुर्थांश कुंडली ये मतलब इसको बोल सकते हैं अप्रत्यक्ष रूप से। अपने यहाँ क्या होता है भारत में कि दो दो तीन पार्टियों ने चुनाव लड़ा, एक पार्टी सबसे ज्यादा जीती, तो एक पार्टी क्या समर्थन लेना पड़ा, तो एक पार्टी कहती है कि मैं समर्थन दूंगा लेकिन सरकार में शामिल नहीं होऊंगा। यानी सरकार तो बनवाना चाह रहे हैं लेकिन शामिल नहीं होऊंगा कि मतलब अगर यह सरकार कुछ बुरा करती है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लूंगा, सरकार में शामिल नहीं होऊंगा। तो ये अप्रत्यक्ष रूप से सपोर्ट कर रहे हैं ना। तो ये जो वर्ग कुंडलियां हमारी होती हैं ये वही समझिए बिना सरकार में शामिल हुए समर्थन वाली हैं। तो चतुर्थांश कुंडली भाग्य को आपके बाहर से समर्थन दे रही है बिना सरकार में शामिल हुए। पंचमांश कुंडली देख लेते हैं। लगन में पंचमांश कुंडली के बैठे हुए हैं शुक्र महाराज, जो कि एक शुभ ग्रह है, और पंचमांश कुंडली का लग्नेश सूर्य जो है लगन को देख रहा है। सामाजिक ज्ञान और अनुभव आदि की बात हम इस कुंडली से करते हैं। गुरु भी लाभ भाव में बैठा हुआ है, आपके पास है, आप बिहेविंग जानते हैं, लोगों से कैसा व्यवहार करना है, बातचीत, सामाजिक आदमी है, सामाजिक दृष्टिकोण भी रखते हैं लोगों से, समाज के लोगों से आपको पता है कि हाँ सबको सबकी जरूरत पड़ती है, तो इस हिसाब से अच्छा बात व्यवहार कर ले जाते हैं।
षष्ठांश कुंडली से हम रोग और शत्रुओं का विचार करते हैं। लगन में तो कोई नीच का ग्रह होकर के नहीं बैठा है, और अगर हम लग्नेश को भी देखें तो लग्नेश भी ठीक है, पंचम भाव में मित्र के घर में होकर के बैठा हुआ है, तो यहाँ से तो कोई दिक्कत नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन यहाँ पर जो बुध बैठा हुआ है, बुध बैठा हुआ है तो बुध के कारण से शत्रु तो कोई नहीं बनेंगे, लेकिन कंपटीटर बड़े अच्छे बनेंगे। शत्रु क्यों नहीं बनेंगे? क्योंकि बुध अपनी राशि में है तो शत्रु तो नहीं बन पाएगा। लेकिन अब उसी शत्रु का दूसरा फॉर्म होता है कंपटीटर। शत्रु से तो हमें खतरा रहता है जीवन को, धन को, लेकिन आपको जीवन और धन का खतरा नहीं है, आपको कंपटीटर्स से खतरा है। तो कंपटीटर्स जो है वो आपके काम को चुरा ले जाएंगे। यहाँ से ये बुध के कारण मिल रहा है। पन्ना पहनिएगा, लगन कुंडली में मजबूत होगा, ठीक हो जाएगा। अगली कुंडली पे चलते हैं और अगली कुंडली हम आपकी देख लेते हैं। इसको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करते हैं सप्तमांश कुंडली पर, क्योंकि आपने पुत्र संतान के बारे में भी पूछा है। कलर मैं बीच-बीच में चेंज करता रहता हूं ताकि देखने में अच्छा लगे। सप्तमांश कुंडली का लगन देखिए, लगन में कोई नीच का ग्रह नहीं बैठा हुआ है। लग्नेश मंगल है, बारहवें भाव में गया हुआ है, तो बहुत खराब स्थिति तो नहीं है। बारहवें भाव में तो नहीं जाना चाहिए था, थोड़ा सा कमजोर होता है, शुक्र की राशि में है। साथ ही साथ हमें पंचम भाव भी देखना पड़ेगा। पंचम भाव का स्वामी गुरु नीच राशि में बैठा हुआ है, और अगर हम लग्न कुंडली में देखें तो लग्न कुंडली में पंचम में गुरु था। पंचम भाव में गुरु होना पुत्र संतान के लिए ठीक नहीं है लगन कुंडली के अनुसार, और सप्तमांश कुंडली में ये गुरु नीच राशि में है। तो एक काम करिएगा, आप संतान के लिए प्रयास तो करिए, लेकिन जब भी गर्भ धारण होता है तो बृहस्पति का तुरंत आप संतान के लिए जप करवा दीजिएगा, तो पुत्र संतान आपकी सेफ एंड साउंड डिलीवर हो जाएगी। और अगर गर्भ धारण करने में भी दिक्कत आए, कंसीविंग में दिक्कत आए, तो पहले ही करवा लीजिएगा। गुरु का जप और दान करेंगे तो आपको पुत्र संतान का सुख मिल जाएगा। सवाल उठता है कब तक हो जाएगा, तो समय चल रहा है, प्रयास आपको करना चाहिए। अभी दशा महादशा के समय मैं इस बात पे और अधिक बोलूंगा कि संतान का समय कब आ सकता है। अगली कुंडली देख लीजिए, इनकी अष्टमांश कुंडली। लगन को देखिए, अष्टमांश कुंडली से आयु का विचार। लगन में कोई नीच का ग्रह तो नहीं बैठा हुआ है, लग्नेश बुध है और यह बुध भी नीच का नहीं है, लाभ भाव में जा रहा, आयु वृद्धि का नियम लागू होता है। केतु, राहु और चंद्रमा एक साथ बैठे हुए हैं, यानी कि जब बुढ़ापा आएगा तो कुछ ज़्यादा ही मानसिक चिंताएं आपको घेर लेंगी। तो यहाँ पे मानसिक रूप से परेशानियां बुढ़ापा अवस्था में दिखाई दे रही है। आयु ठीक ठाक है, आयु में कोई कमी नहीं दिख रही है। अगली कुंडली पे चलते हैं और यहाँ पे हम अब देखेंगे नवमांश कुंडली। चूंकि लगन कुंडली में इनका सप्तम भाव बहुत अच्छा नहीं मिल पाया था हमें, क्योंकि सप्तम भाव का स्वामी भी नीच का था, सप्तमेश कारक भी नीच था, चंद्रमा और शुक्र नीच के थे। तो नवमांश कुंडली के लगन में कोई नीच का ग्रह नहीं बैठा और लग्नेश अच्छा है। चलिए ये बड़ी अच्छी बात हुई। कभी कभी क्या होता है कि अगर चौथे भाव का सप्तम भाव का स्वामी नीच का हो, शुक्र नीच का हो, तो दो विवाह का भी योग बनता है। कभी कभी पत्नी से लंबे समय तक दूर रखने का योग बन जाता है, या पत्नी को स्वास्थ्य का इशू दे कुछ ऐसा बनता हुआ नजर आता है। तो कुछ ना कुछ मैरिड लाइफ में इनके उहापोह की स्थिति दिखाई देती है, क्योंकि नवमांश कुंडली के चतुर्थ भाव में मंगल केतु है, या तो साथ नहीं रहें और रहें तो बहुत झगड़ा हो जाए, वाद विवाद होता रहे, ऐसा कुछ दिख सकता है। यहाँ भी चंद्रमा नीच का होकर के बैठा हुआ है, तो थोड़ा सा दिख रहा है कि पत्नी पक्ष से कुछ दिक्कत रह सकती है। पत्नी को बोलिए थोड़ा अपने स्वास्थ्य वगैरह का ख्याल रखेंगे। पत्नी के लिए आप बोल सकते हैं कि वो सोमवार को चावल का दान करें और शुक्रवार को चावल का दान करें, यानी चंद्रमा और शुक्र की वस्तुओं का दान करें। अब आ जाते हैं जो one of the most important horoscope होता है उस पे आ जाते हैं, जिसे हम बोलते हैं दसमांश कुंडली। दसमांश कुंडली का लगन देखिए, बड़ा सुंदर लगन है। लगन में गुरु स्वराशि का होकर के बैठा हुआ है, यानी लगन कुंडली से तो हमें काफ़ी वीक मिल रहा था। कोई भी आपकी लगन कुंडली देखेगा तो बोल देगा कि बहुत अच्छा नहीं है, खराब है, लेकिन जब दसमांश देखते हैं तो यहाँ से सुधार आ गया है। यानी दसमांश कुंडली आपके जीवन में कैरियर को बहुत संभाल रही है, बहुत बैलेंस बना रही है। तो बना रहेगा बैलेंस, आप सिर्फ नई टेक्नोलॉजी सीखने का प्रयास कर लीजिए, थोड़ा सा सफल हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए कि जो लगन अच्छा हो गया, सूर्य अच्छा है, नीच का नहीं है, शुक्र चंद्रमा जैसे दो शुभ ग्रह बैठे हुए हैं यहाँ पे, ये भी ठीक स्थिति है। अब इसी कुंडली में अगर आप देखेंगे तो दसमांश कुंडली में भाग्य का स्वामी मंगल उच्च का है, तो भाग्य के बल पे ही आप लाभ कमा रहे हैं, धन कमा रहे हैं। ये भाग्य है, ये लाभ है। भाग्य के बल पे आपकी सारी मनोकामनाएं, इच्छाएं, अभिलाषाएं, घर गाड़ी का सपना पूरा हो जाएगा। शनि और बुध बारहवें भाव में बैठे हुए हैं। एक बार फिर से ये इस कर्म दसमांश कुंडली में, कैरियर वाली कुंडली में ये स्वामी शनि कहाँ का स्वामी है? लाभ भाव का स्वामी विदेश वाले भाव में गया हुआ है। चौथे भाव का स्वामी कहाँ गया हुआ है? बुध बारहवें भाव में। यानी जब तक जीवन में काम करना चाहेंगे बाहर रहने का ही ज़्यादा संयोग बन रहा है। काम जब खत्म हो जाए, रिटायरमेंट हो जाए, तो इंडिया में भी आने का योग बन सकता है। वैसे इस कुंडली में कोई गड़बड़ी नहीं है, इस कुंडली के अनुसार किसी उपाय की जरूरत नहीं है कि कैरियर के लिए कुछ किया जाए। यानी लग्न कुंडली से भी ज़्यादा सपोर्ट कौन कर रही है? दसमांश कुंडली। वही बात है, बिना सरकार में शामिल हुए दसमांश कुंडली आपको भीतरी रूप से मजबूती दे रही है। लगन को मजबूत कर लेंगे, काफी अच्छा हो जाएगा। एकादशांश कुंडली से मनोकामनाओं की पूर्ति देखते हैं। लगन में कोई नीच का ग्रह नहीं है, लग्नेश शनि है जो कि बैठे हुए हैं उच्च के होकर के भाग्य भाव में।
और यहाँ मनोकामना भाव में राहु बैठे हुए हैं, अपनी नीच राशि में है, मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी, लेकिन यहाँ राहु का नीच होना रुक रुक करके अवरोध आएगा, एक बार में इच्छाएं पूरी हों ऐसा नहीं दिखाई दे रहा है। द्वादशांश कुंडली से पिता के सुख का विचार होता है। लगन में ही सूर्य बैठा हुआ है, स्वराशि का होके बैठा हुआ है, तो पिता का जो है ठीक दिखाई दे रहा है। पिता का मान सम्मान और पिता को सुख आदि देने का प्रयास करेंगे, आपकी कुंडली से यही दिखता है। दसम भाव में मंगल चंद्रमा शुक्र बैठे हुए हैं। पिता ने भी आपका जो है जीवन में मान सम्मान अपना जो भी कार्य क्षेत्र उनका रहा है उन्होंने उसमें ठीक ठाक किया है, कुछ भी अपयश वाले काम नहीं दिखाई देते हैं। पिता का जीवन चरित्र ठीक दिखता है। षोडशांश कुंडली से हम वाहन के सुख का विचार करते हैं, देखते हैं क्या वाहन है आपके जीवन में। यहाँ पर तो लगन में देखिए, लगन में कोई नीच का ग्रह तो नहीं है, लग्नेश शनि है, ये भी अच्छी स्थिति में गुरु की राशि में है, लेकिन यहाँ चतुर्थ भाव में राहु केतु सूर्य तीन क्रूर ग्रह बैठे। वाहन ले लेंगे तो भी चलाने का अवसर कम ही पाएंगे। वाहन आपको चलाने का योग नहीं बन रहा है, खरीद के रख देंगे घर में तो पड़ा रह सकता है ज़्यादा दिनों तक, यानी आपके हाथ आए उसका एक्सीलरेटर, ऐसी संभावनाएं कम ही दिखती हैं, क्योंकि तीनों क्रूर ग्रह है ना। लेकिन शुक्र इस भाव पे दृष्टि डाल रहा है तो वाहन का सुख बनता है, उम्मीद बनाए रखिए, आगे भविष्य में फोर व्हीलर वाहन का सुख आपको मिलेगा। विषांश कुंडली से आध्यात्मिक उन्नति देखते हैं। लगन में कोई नीच का ग्रह नहीं है, लगन पे दो शुभ ग्रहों की दृष्टि है, भाग्य भाव में शनि मंगल की युति है, धार्मिक रहेंगे। लेकिन यहाँ पे जो ये राहु और केतु है तो ये कभी-कभी नास्तिकता की तरफ, मतलब नास्तिक तो नहीं बनाता, लेकिन मन में विचार लाता है कि ये सब क्या है, सच में होता है कि नहीं होता है, ऐसे विचार लाता है। फिर भी आप आध्यात्मिक बने रहें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। अगली कुंडली देख लेते हैं। अगली कुंडली में हम देखेंगे यहाँ पर चतुर्विशांश। चतुर्विशांश कुंडली से विद्या आदि का विचार होता है। चूंकि आपकी पढ़ाई वगैरह खत्म हो चुकी है इसलिए कोई यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। सप्तविशांश, खवेदांश, त्रिशांश में की जरूरत होती है क्योंकि इससे हम अरिष्ट का विचार करते हैं। शेष कुंडलियां जुड़े अब जुड़वा बच्चों के परिप्रेक्ष्य में काम करती हैं। त्रिशांश में लगन में चंद्रमा बैठा है, लग्नेश गुरु है जो कि गुरु महाराज लगन को देख रहे हैं। यह समस्त अरिष्टों का नाश होगा क्योंकि लगन में शुभ ग्रह है और वो भी चंद्रमा जो कि इस कुंडली के अनुसार कारक ग्रह है। लग्नेश की लगन पे दृष्टि है, भाग्य भाव का स्वामी मंगल भी देख रहा है, तो जीवन में कोई बहुत विशेष अरिष्ट नहीं आएगा। यही सूर्य थोड़ा सा आपका गड़बड़ हुआ है, सूर्य नीच राशि में है। कभी-कभी जीवन में तेज बुखार, टाइफाइड, सिर और आंखों में परेशानी, सिर में भारीपन, आंखों पे चश्मा लगाना, और कॉन्फिडेंस का कम होना, कभी-कभी ऐसा फील होना कि दिल की धड़कन एक दो बार ज़्यादा कम चल गई है, ऐसा फील होना, कोलेस्ट्रॉल, इन सब की समस्याएं रहेंगी, लेकिन कोई इससे प्राणघातक हो जाए ऐसी कोई संभावनाएं कम ही नजर आ रही हैं। अब आ जाते हैं आपके दशा टाइम टेबल पर और यहाँ से देख लेते हैं कि आपकी कौन सी दशा कब कैसी चलेगी। 2014 निकल गया, केतु की महादशा निकल गई और अभी इधर शुक्र की महादशा चल रही है। आप शुक्र की महादशा का भोग कर रहे हैं और शुक्र आपकी कुंडली में कर्म भाव का स्वामी होके भाग्य भाव में नीच का होके बैठा हुआ है। शुक्र के लिए स्टोन पहन लीजिए और जप करवाइए, फिर देखिए बड़ा अच्छा हो जाएगा। जुलाई 2021 से कुछ ज़्यादा ही अस्थिरता बन रही है धीरे धीरे, जिसके कारण मन भी परेशान हो रहा है और इसी के बाद से आपका जो सेविंग है, धन आ, आ, लाने की स्पीड और धन को बचाने की स्पीड सब खत्म हो रही है। जब यही जुलाई 2024 निकल जाएगा तो फिर इसके बाद आपके धन की स्थिति में सुधार आएगा। अभी राहु है ना, द्वितीय भाव में बैठा कुंडली में, उसकी अंतर्दशा चल रही है और राहु किसकी अंतर्दशा में है? नीच ग्रह की अंतर्दशा। शुक्र तो नीच राशि में है, उसकी अंतर्दशा में, तो ये कुछ बहुत ज्यादा प्रभावकारी नहीं है, अभी स्थान परिवर्तन कराता रहेगा। जुलाई 2024 के बाद संतान का योग बन रहा है। जुलाई 2024 के बाद संतान की प्राप्ति हो जाएगी। बृहस्पति का जप करवा लीजिएगा, पुत्र की प्राप्ति हो जाएगी। उसके बाद फिर शनि आएगा, शुक्र में शनि आएगा, एक बार पुनः देश परिवर्तन होगा। 27 से 2030 इस टाइम फ्रेम में विदेश बने रहेंगे, विदेशी रहने का योग बन रहा है। वैसे भाग्य का स्वामी और भाग्य भाव मजबूत होता विदेश में तो आप कहीं एक ही स्थान पे सेट हो जाते और अच्छी इनकम हो जाती। लेकिन जब शनि शुक्र में बुध आएगा, ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा, कैरियर सेट रहेगा, बढ़िया कमाएंगे। जब केतु आएगा तो उस समय स्वास्थ्य की दिक्कत आएगी, आपकी स्वास्थ्य में दिक्कत आएगी, स्वास्थ्य पे पैसा जाएगा, पत्नी के स्वास्थ्य पे पैसा जाएगा इस समय में। फिर उसके बाद सूर्य महाराज आएंगे, दसम भाव में नीच के बैठे हैं, बड़ा मेहनत करवाएंगे सूर्य महाराज आपसे, लेकिन ये सफलता भी देंगे। इस समय में आप अच्छी सफलता का स्वाद चखेंगे। जब भी सूर्य महाराज की दशा आएगी तो दशा आते ही एक बार पुनः सूर्य का जप करवा दीजिएगा। ये सूर्य महाराज आपको बहुत घिसेंगे, घिस घिस के आपको इतना चमकाएंगे कि फिर आपको महसूस भी होगा कि हाँ स्ट्रगल का फल आ गया है। सूर्य महाराज स्ट्रगल देंगे लेकिन सफलता भी दे देंगे। चंद्रमा की दशा थोड़ी सी खराब जाएगी, नीच राशि में है, लाभ भाव में है, गलत तरीके से पैसा कमाने के बारे में ना सोचिएगा। चंद्रमा की दशा में मानसिक तकलीफें भी बढ़ेंगी और यूरिन और पेशाब से जुड़ी हुई तकलीफें आ सकती हैं। हृदय के वाल का ख्याल रखना है, किडनी का ख्याल रखना है, पेशाब और उससे जुड़े हुए अंगों का आपको ख्याल रखना है। चंद्रमा के लिए भी मैंने आपको जप और दान बता दिया है। उम्मीद है ये कुंडली आपको समझ में आ गई होगी। अब की पॉइंट्स कुछ है देख लेते हैं।
की पॉइंट्स में हम ये देखने का प्रयास करेंगे कि क्या कोई खराब योग बार-बार तो रिपीट नहीं हो रहा है। शुक्र आपके ज़्यादातर कुंडलियों में नीच का आता है, कई कुंडलियों में नीच का है, तो शुक्र का उपाय जो मैंने बताया वह आपके लिए ज़रूरी है। एक चीज़ आप खुद से एक्सपीरियंस कर लीजिएगा, राहु के ऊपर अगर कभी-कभी शनि की दृष्टि हो, राहु की शनि की तीसरी दृष्टि राहु पे है, ऐसे में अगर आपको कभी बुरे स्वप्न आते हों तो आप उन बुरे स्वप्न के बाद सतर्क हो जाया करिएगा। बुरे स्वप्न आने का, पानी देखना, नदी पहाड़ झील देखना, मलमूत्र देखना, सर्प देखना, कुछ भी बुरा आता है, मंदिर देखना, ऐसा कुछ अगर दिखता है तो उस दिन थोड़ा सा सतर्क रहिएगा आर्थिक मामलों में। अगर ऐसा कुछ है तो जो राहु का मैंने दान बताया है उसी से वो भी ठीक हो जाएगा। ओवरऑल ठीक है, कोई बहुत विशेष परेशानी नहीं है। ग्रह तो गड़बड़ है, तीन ग्रह आपके नीच राशि में हैं और नीच भंग भी जो हुआ है वह उच्च कोटि का नीच भंग मैं उसे नहीं मानता हूँ, यानी नीच भंग राजयोग तीसरी कैटेगरी का राजयोग बना हुआ है। दसमांश कुंडली आपको टिकाए हुई है कि आप काम कर रहे हैं, लग्न कुंडलियों से जुड़े उपाय कर लीजिए, दसमांश कुंडली और अधिक आपको सपोर्ट कर देगी।